मैं बात कर दूँ बच्चो कि ये जो नीचे एक नोट लिखा है ये दराने हो ला है कि मैं भी जब इस कलेंडर को देख रहा था तो मैं दिनले पूल इसका देख रहा था कि यार कुछ रिटन में क्यों दो मार्च को फॉर्म आने वाले थे कब को आपको मालूम होगा दो मार् सब्सक्राइब कर देखोंगे तो 2016 में पहली बार दिल्ली पूलिस आया दिल्ली पूलिस की जो एंट्री हुई थी वह एससी पर पहली बार 2016 में एंट्री हुई 2017 में दिशंबर में इसका एक्जाम हुआ और 2018 में जोइनिंग हो गई बच्चो ठीक है एक्जाम हुआ 17 में और जोइनिंग हुई 2019 में वो फरवरी मार्च के महीने में 2016 में जोइनिंग ठीक है यह हुआ था दिल्ली पूलिस 2016 जब पहली बार आई थी फिर अगली बार दिल्ली पूलिस एक और एक्जाम हो गया जिसको हमने बोला दिल्ली पूलिस 2020 जो कोरोना के जस्ट बाद यानि पहली विव जो आई उसके जस्ट बाद भरती आई 21 में सेकेंड वेव आ गई तो चार-पाच महीने डिस्टरब रहा सब कुछ फिजिकल वगेरा हो आके यह 2022 में मार्च 2022 में जाइनिंग हो गई इसकी मार्च 2022 में यह ट्रेनिंग पे बैच यही दो भरती ऐसी हैं जो दिल्ली पूलिस की पूरी कराई थी इससे पहले क्या होता था इससे पहले खुद ही दिल्ली पूलिस कराती थी यह आया क्यों था दिल्ली पूलिस इसके अंडर वो इसलिए आया था कि जो दिल्ली पूलिस की इससे पहली भरती हुई थी ना बच करके और बच्चो जब इस तरह से दिलिपुल्स खुद परहजान होगी तो एक तरकारी संस्था जो एससी है जो तिर्फ एक्जाम कराना जिसका काम है उसको यह काम दे दिया गया आप ही करो और बच्चो अब यहां पर बहुत बास होगा यह है कि क्या से कर अब वापस दिलि में आपको बता देता हूँ बिली बुली से सोच के साथ जिया हो और तो सकते हैं इससे जाने के गवार आप सुन लीजिए करे ने हैं से जात्व और बच्चोँ भगाव, केसी हो, लगातार आ हैं और बहुत ज़्यादा ज़्यादा आ रही हैं और आ रही है तो बढ़ रही हैं क्योंकि प्रिख्राय किसमब बाजर 203, 24 में ऐलेक्शन है और सबसे आगा उमीर की जाती है SSC से क्योंकि सेनेटरल कर्मेंट की बढ़ती करती हैं अब अगर दिल्ली पुलिस को देती तो इसमें क्या है कि दिल्ली पुलिस को गराना पड़ता है क्योंकि दिल्ली पुलिस को गराना पड़ता है